नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो आज जो पेपर अपलोड कर रहा हूँ वो जेल वार्डर का है, जो 19 दिसंबर को हुआ था। ये SECOND SHIFT का पेपर है और फर्स्ट शिफ्ट का अपलोड कर चुके हैं। तो ये 19 दिसंबर 2020 का पेपर है जेल वार्डन का, और इस पेपर में आपको केवल हिंदी और जीएस का सॉल्व कराएंगे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। ये सेट बी है और ये ओरिजिनल बुकलेट है ये जेल वार्डर का, और 19 दिसंबर 2020 को जो SECOND SHIFT का एग्जाम हुआ था उसका जो है इसमें आपको हिंदी और समान अध्ययन के पेपर हल कराएंगे आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन दिया इसमें, त्रिलोचन शास्त्री को हिंदी अकादमी का सलाहकार सम्मान कब दिया गया था? तो ये दिया गया था सन उन्नीस सौ नवासी नब्बे में। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्न में से कौन स्त्रीलिंग शब्द है? तो इसमें लौंग जो है स्त्रीलिंग शब्द है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक विशेषण नहीं है? तो इसमें जो है मनो अनाज जो गुणवाचक विशेषण नहीं है। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्न में से कौन सा पुल्लिंग शब्द है? तो पुल्लिंग इसमें जो है खटमल, ये जो है पुल्लिंग शब्द है। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से कौन सा कामदेव का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो कामदेव का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो इसमें आंसर होगा डी निलय। क्वेश्चन नंबर सात है, रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं, तो इसके लेखक हैं सैयद ईसा अल्लाह खां। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? तो मैं सोता हूँ, इसमें अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से सही वाक्य की पहचान कीजिए, इसमें कौन सा वाक्य सही है? इसका आंसर होगा बी, यानी दुश्मन ने गोलों और तोपों से आक्रमण किया, ये सही वाक्य है। क्वेश्चन नंबर नौ है, जिसके द्वारा कर्ता कोई काम नहीं करता उसे कहते हैं, तो उसको कहा जाता है करण। आंसर होगा बी करण। क्वेश्चन नंबर दस है, माँ की बहन संबंध को बताने वाला एक सार्थक शब्द कौन सा है? तो इसमें सार्थक शब्द होगा मौसी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित समुदाय विशेषण है, तो इसमें जो है प्रत्येक दूना तीन, यानी तीनों जो है समुदाय विशेषण है, आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, इसका आंसर होगा सी, इसको मिला लीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हिंदी अकादमी सलाहकार पुरस्कार सम्मान की राशि है। हिंदी अकादमी सलाहकार सम्मान की राशि कितना है? तो इसकी राशि पाँच लाख रुपए है। क्वेश्चन नंबर बारह है, दिए गए पर्यायवाची शब्दों में से वाक्य में आए रिक्त स्थान के लिए सही शब्द चुनिए। तिरंगा भारत का राष्ट्रीय है, क्या है? राष्ट्रीय ध्वज है। आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर सोलह है, बहुत बढ़ा चढ़ाकर कही गई उक्ति वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द चुनिए। तो ये युक्ति युक्ति हो जाएगी सार्थक शब्द अतिशयोक्ति। क्वेश्चन नंबर तेरह है, इनमें से कौन सा माल गोदाम शब्द के समास विग्रह का सही रूप है? तो माल के लिए गोदाम, आंसर सी होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में से पुष्टि मार्गीय भक्ति संप्रदाय की स्थापना किसने की? तो इसकी स्थापना की थी बल्लभाचार्य ने। आंसर हो जाएगा डी, बल्लभाचार्य। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, निम्नलिखित में से सही वाक्य की पहचान कीजिए। तो इसमें सही वाक्य की पहचान करना है, तो इसमें होगा वह देर तक सोकर उठता है, ये सही वाक्य है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस से तेईस तक पैराग्राफ दिया गया है और इस पैराग्राफ को पढ़कर आप आंसर दे सकते हैं। तो इसमें उन्नीस का आपका डी हो जाएगा अर्नाल्ड, और बीस का एक हो जाएगा पर्णी, इक्कीस का ब्रुगमैन, और बाईस का ब्लूमफील्ड, और तेईस का हो जाएगा अर्थ। चलिए देखें क्वेश्चन नंबर चौबीस से, रस से भरा विग्रह सामासिक पद इनमें से कौन सा है? रस से भरा, तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका डी, रस भरा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, उन्नीस सौ अड़सठ में किस साहित्यकार को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था? तो उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया था सुमित्रा नंदन पंत को। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, निम्नलिखित वाक्य में आए खाली स्थान के लिए सही शब्द चुनिए। सही शब्द है जैसे माँ ने बाजार से खरीदे, क्या? माँ ने बाजार से बहुत कुछ खरीदे, डी होगा इसमें सर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, कोई आया था वाक्य में कौन सा सर्वनाम भेद का प्रयोग हुआ है? कोई आया था, तो इसमें हुआ अनिश्चयवाचक, आंसर होगा डी, अनिश्चयवाचक। क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्नलिखित वाक्यों के लिए अनावश्यक परसर्गों को हटाकर सही वाक्य को छाटिए। तो वह छत से नीचे गिर पड़ा, इसमें हो जाएगा बी आंसर, वह छत से नीचे गिर पड़ा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, भारतीय अनुच्छेद संविधान के अनुच्छेद दो सौ दस में निर्देशित है। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ दस में क्या निर्देशित है? तो इसमें है विधानमंडल में प्रयुक्त होने वाली भाषा के बारे में। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निरंतरता बोधक संयुक्त क्रिया का उदाहरण है, किसका है? ये बरसता रहता है, इसका उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, नंददास इनमें से किस ग्रंथ के लेखक हैं? तो ये है रस मंजरी के, आंसर होगा सी, रस मंजरी के।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1960 में। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना नरोत्तम दास की है? तो इसमें सुदामा चरित्र जो है नरोत्तम दास की है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, कुंवर नारायण को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया था? तो इनको प्रदान किया गया था 2005 में। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, निम्नलिखित में वाक्य में जो है खाली स्थान को सब चुनना है। उद्यमी कभी भी हाथ पर नहीं बैठे रहते हैं तो वे कुछ करके दिखाते हैं, यानी हाथ पर हाथ धरे, आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, निम्नलिखित में बहुवचन शब्द है, तो बहुवचन शब्द इसमें समाचार है, आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, सुमेलित करने के लिए इसको सुमेलित कर लीजिएगा, इसका आंसर डी होगा। इसके बाद आते हैं, ये हिंदी का हो गया, सैंतीस क्वेश्चन था इसमें हिंदी में। अब आते हैं आपका जीएस सेशन टू में समान अध्ययन का। इसमें क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, राजस्व आयोग या बोर्ड ऑफ रेवेन्यू उत्तर प्रदेश में कितने सदस्य हैं? तो इसमें दस सदस्य हैं। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, जीएसटी के तहत सामानों को व्यवस्थित तरीके से वर्गीकृत करने के लिए निम्नलिखित में से किस कोड का उपयोग किया जाता है? तो इसमें एच एस एन कोड का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, जून 2020 तक राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में कितने कोर ग्रुप हैं? तो इसमें नौ कोर ग्रुप थे जून 2020 तक। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक रोहिंटन मिस्त्री द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक का नाम है ए फाइन बैलेंस, आंसर होगा D, a fine balance. Question number बयालीस है, पट्टडाकल स्मारक जो भारत के स्थापत्य के रूप में प्रसिद्ध है, भारत के निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, पाकिस्तान के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख शहर इनमें से कौन सा है? तो इसमें शहर है मोहनजोदड़ो। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा का मुख्यालय स्थित है। तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, मानवाधिकार के लिए संयुक्त राष्ट्र के उच्चायुक्त कार्यालय यानी ओ एच सी आर में आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों की समिति में कितने सदस्य हैं? तो इसमें है अठारह सदस्य। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, भारत सरकार द्वारा निकाय अपेडा यानी कृषि क्षेत्र के निम्नलिखित में से किस पक्ष से संबंधित है? तो ये संबंधित है संस्कृत खाद्य उत्पादों का निर्यात से।
क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, निम्नलिखित में से किस तारीख को विश्व मस्तिष्क ट्यूमर दिवस मनाया जाता है? विश्व मस्तिष्क ट्यूमर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आठ जून को। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय पुलिस बल मिलिशिया के रूप में उभरा और कछार लेवी कहा जाता है, जो उत्तर पूर्व भारत के कुछ सबसे दूरस्थ और अल्प विकसित क्षेत्रों में तैनात है? तो वह है Assam rifles, A R. Answer होगा C, Assam rifles. Question number उनचास है, ओडिशा में प्रसिद्ध सूर्य मंदिर का निर्माण करवाने वाले शासक निम्नलिखित राजवंशों में से किससे संबंधित है? तो ये थे गंग राजवंश से। क्वेश्चन नंबर पचास है, भारत में मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम यानी पी एच आर ए कब लागू हुआ? तो ये लागू हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में, मानवाधिकार आयोग। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, मैक्सिको की मुद्रा है, मैक्सिको की मुद्रा क्या है? पेसो। क्वेश्चन नंबर बावन है, निम्नलिखित में से कौन सा लॉन्च वाहन मिशन चंद्रयान टू में उपयोग किया गया? तो ये उपयोग किया गया था G S L V M K third, A answer होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, सितंबर 2019 में भारत के निम्नलिखित किस राज्य ने मालदीव के साथ समझौता ज्ञापन एम ओ यू पर हस्ताक्षर किया ताकि द्वीपीय देश में कैंसर केयर सुदृढ़ हो सके? तो ये समझौता किया था केरल से, आंसर होगा ए, केरल से। क्वेश्चन नंबर चौवन है, निम्नलिखित में से कौन सा साइबर अपराध नहीं है? तो इसमें जो है बिना अनुमति के कॉपीराइट सामग्री कॉपी करना इस साइबर अपराध में नहीं आता है। क्वेश्चन नंबर पचपन है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया के कारण होता है? तो निमोनिया जो है बैक्टीरिया के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, क्वेश्चन नंबर छप्पन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारत में रबी फसल का उदाहरण नहीं है? तो कोहड़ा जो है रबी फसल का उदाहरण नहीं है। क्वेश्चन नंबर संतावन है, लखनऊ घराना निम्नलिखित किससे संबंधित है? तो लखनऊ घराना जो है संगीत और नृत्य से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण स्कूल कहाँ पर स्थित है? तो केंद्रीय गुप्तचर प्रशिक्षण स्कूल स्थित है कोलकाता में, आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, म्यांमार में म्यांमार में भारत का दूतावास निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? तो भारत का दूतावास जो है म्यांमार में कहाँ पर है? यंगून में, आंसर ये होगा यंगून। क्वेश्चन नंबर साठ है, संत कबीर नगर जिले का पुलिस प्रशासन किस पुलिस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो ये आता है गोरखपुर के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, आरपीएफ का सबसे उपयुक्त पूर्ण रूप से निम्नलिखित में से कौन सा है? रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, ये पूर्ण रूप है इसका आरपीएफ का, railway protection force. Question number बासठ है, इंडोनेशिया की राजधानी कौन सी है? तो इंडोनेशिया की राजधानी जाकार्ता है।
क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, निम्नलिखित में से किस देश ने सितंबर 2020 में रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना के साथ पैसेज एक्सरसाइज किया? तो वो था भारत। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, डॉक्टर के पर्चे पर आर एक्स समानता क्या दर्शाता है? तो आर एक्स दर्शाता है लेना, आंसर हो जाएगा सी, लेना। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, निम्नलिखित कथनों को पढ़ें और सही विकल्प का चयन करें। कच्छ का ग्रेट रण भारत के थार रेगिस्तान के एक नमकीन दलदल है जो दो भागों में विभाजित है, जिसे कच्छ का ग्रेट रण और लिटिल रण ऑफ कच्छ के नाम से जाना जाता है। दूसरा देश में भारतीय घुड़खर की प्रमुख आबादी कच्छ के छोटे रण में है और इस क्षेत्र में घुड़खर अभ्यारण्य घोषित किया गया है, जिसका क्षेत्रफल उनचास सौ तिरपन दशमलव सात शून्य वर्ग किलोमीटर है। तो इसमें ए और आर दोनों सही है, इसका आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, भारत का वह कौन सा जिला था जहां व्यावसायिक वानिकी के विरुद्ध चिपको आंदोलन शुरू हुआ था? तो ये चिपको आंदोलन शुरू हुआ था चमोली, चमोली में। आंसर हो जाएगा बी, चमोली, उत्तराखंड में। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, पादप वायरस टी एम वी, पादप वायरस जो है टी एम वी का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका है टेबोको मोजेक वायरस, ये आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, निम्नलिखित में से सविकल्प राजस्थान में स्थित राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्यजीव अभयारण्य के संबंध में गलत है। तो सह्याद्री जो है टाइगर रिजर्व ये राजस्थान में नहीं है, गलत है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, अठारह सौ इकतीस में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू उत्तर प्रदेश की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये की गई थी इलाहाबाद में। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सी कल्पना चावला की जीवनी है और जॉन पियर हैरिसन द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है एज ऑफ टाइम, आंसर होगा age of time. Question number इकहत्तर है, भारतीय संविधान के आर्टिकल 326 के अनुसार हर राज्य के विधानसभा और विधान परिषद के चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होंगे। वयस्क मताधिकार से तात्पर्य है कि प्रत्येक भारतीय नागरिक की उम्र चुनाव में भाग लेने के लिए कितने वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए? तो ये जो है 21 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, डी आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से कौन सा चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चे के रोजगार पर प्रतिबंध लगाता है? तो इस शोषण के विरुद्ध अधिकार है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, डोलू कुनिथा, डोलू कुनिथा भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये कर्नाटक का है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, जून 2020 में चीन के साथ संघर्ष में कमांडिंग ऑफिसर सहित 20 से अधिक सैनिक निम्नलिखित किस क्षेत्र में मारे गए थे? गलवान घाटी मारे गए थे। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, सीआरपीएफ का सबसे उपयुक्त पूर्ण रूप से कौन सा है? तो सीआरपीएफ का central reserve police force, C answer होगा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर तक था इसमें हिंदी और सामान्य जीएस का। तो ये थे आपके सॉल्व पेपर। तो ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।